सो हे गाईस आप सभी का फिट से स्वागत करता हूं about mathematics चैनल में तो दोस्तों आज का जो वीडियो होने वाला है उसमें हम लोग कुछ theorem देखेंगे ठीके तो यह जो theorem से इनको कहा जाता है कि कौची theorem on limits ठीके तो आज के इस वीडियो में हम लोग तीनो theorem देखेंगे और उसका नहीं करेंगे क्योंकि वह त्वाससे हम लोग को जो knowledge मिले गाए वो problem solve करने में काम आसकता है ठीके तो बैसिकलिन यह thing यह दिमाग पर स्टोर करके रखना होगा क्यूंकि problem सब्सक्राइब करने में यह theorem काम आ सकते या इन थियोरियम का हम लोग help ले सकते हैं ठीक है दोस्तों चलिए शुरू करते हैं तो शुरू करने से पहले मैं UN be a sequence and limit UN is equal to L. ओके, then क्या होगा, then limit U1 plus U2 plus dot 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 plus UN by N होगा L, ठीके दोस्तों, तो अगर UN a sequence है, और उसका limit अगर L होता है, तो क्या होगा, then limit U1 plus U2 plus dot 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 plus UN by N is equal to L होगा, ठीके, तो simple सा theorem है, आप लोग को समझ आगे होगा, कि मैं क्या, यह जो theorem है, यह कहना क्या चाह रहा है, या इससे हम लोग को क्या पता चल रहा है, ठीके, तो आप लोग समझ गए होगे, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, एक problem solve करेंगे, इसके उ 1, ठीके, तो problem में है कि proof that, limit 1 plus half plus 1 by 3 plus dot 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 plus 1 by N by N is equal to 0, ठीके, तो यह हम लोग को proof करना है, ठीके, रोस्तों, तो यह proof करने के लिए, यह जो theorem मैंने, यहाँ पर discuss किया है, ठीके, यह काम आएगा, ठीके, तो यह equal to हम लोग को 0 दिखाना है, तो हम लोग क्या करेंगे, तो इसका solution करते है, चलिए, solution, तो यहाँ पर हम लोग लेंगे, let un is equal to, लेंगे हम लोग one by n, ठीके, अगर हम लोग un equal to on by n लेंगे, तो ही यह जो theorem मैं इसको apply कर सकते हैं, इस problem के लिए, ठीके, तो un equal to हम लोग ने on by n यहाँ पर ले रहे हैं, ठीके, तो one by n sequence का limit आप लोग को पता होगा, यह convergent है, one by n sequence, and कहाँ पर converge करता है, zero पर, ठीके, ठीके, तो तो हम लोग क्या जानते हैं, कि limit un is equal to limit one by n is equal to zero, यह हम लोग जानते हैं, कि one by n sequence, जिरो पर कंपच करता है, मतलब उसका limit zero है, ठीके, तो one by n sequence का limit zero है, तो यहाँ पर आप लोग यह जो theorem है, इसको apply कर सकते हो, क्योंकि, अगर आप लोग यहाँ पर लोग है, कि limit, जो हम move करना है, यह हम लोग सीधा ले ले लेते हैं, कि one by three plus dot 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 plus one by n by n, तो यहाँ पर आप लोग यह जो theorem है, by this theorem, आप लोग सीधा एकदम लिख सकते हो, कि limit, यह is equal to zero, क्योंकि यह जो theorem है, यह तो वही कहा रहा है, अगर un, एक sequence है, and उसका limit L होता है, तो यह जो है, इसका limit भी L होगा, तो यहाँ पर हम लोग one by n sequence यहाँ पर consider किये हैं, और उसका limit है zero, तो इसका limit भी हो जाएगा zero, तो यह theorem apply करके, आप लोग यह जो problem है, इसको और भी आसानी से solve कर सकते हो, दोस्तों, ठीक है, लेकिन यहाँ पर आप लोग जब solve करोगा, तब यह जो theorem है, इसके बार म number full मिलेगा, नहीं तो अगर जो आपका examiner है, उसको अगर नहीं समझाएगा कि यह आप कहा से कर रहे हो, तो वो number नहीं भी दे सकता है, ठीक है, तो यह जो theorem है, इसके बार में थोड़ा सा आप लोग लिखी देना, ठीक है, side में, तो आप लोग को full marks मिलने का chance है, ठीक है, त हम लोग 0 दिखा दिए, ठीक है, तो theorem का यहीं काम होता है, ठीक है, तो चलिए, दूसरा जो theorem है, आगे बढ़ते हैं, दूसरा जोरा है, है, कि लेट यू अबी रियल सिक्वेंस, such that un greater than 0 for all n belongs to the set of natural number and limit un plus 1 by un un is equal to l then nth root of un sorry limit hooga is equal to l hooga ठीके तो अगर un x sequence है और क्या है आपर un किस तरह का sequence है greater than 0 for all n belongs to the set of natural number and अगर limit un plus 1 by un is equal to l हो जाता है तो आप लोग लिख सकते हो limit nth root of un is equal to l ठीके तो यह जो theorem है इसका भी हम लोग application देखेंगे तो चलिए हम लोग problem ले रहे हैं तो problem 2 ओके तो problem 2 में क्या है दोस्तों यह पर भी यह जो theorem है यह हम लोग apply करेंगे ठीक है तो problem यह है कि prove that limit n factorial to the power 1 by n by n is equal to 1 by e ओके दोस्तों तो यह है problem prove that limit n factorial to the power 1 by n by n is equal to 1 by e तो यहाँ पर आप लोग यह theorem आप लोग को यहाँ पर apply करना होगा इसका तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे solution यहाँ पर हम लोग u n is equal to n factorial by n to the power n okay then क्या होगा यह तो greater than 0 ही होगा ठीक है यह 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 भालू for all n belongs to the setup set of natural number के लिए ठीक है यह greater than 0 होगा and limit un plus one by un is equal to क्या होगा 1 by e होगा दोस्ता जो के greater than 0 है ठीक है तो यहाँ पर आप लोग यह मैंने एक तम simply यहाँ पर कर दिया क्योंकि जो अगर हम लोग simplify करेंगे यह उसका limit निकालेंगे तो वीडियो लंबा हो सकता है इसलिए मैंने एक बार में इसको कर दिया दोस्तों ठीक है तो limit un plus one by un is equal to one by e आ गया जो के greater than 0 है तो theorem में यहाँ पर हम लोग कुछ यहाँ पर छोड़ गये वो है l not equal to 0 है अपर ठीक है तो यहाँ पर जो l आया है वो not equal to 0 है क्योंकि greater than 0 है यह one by e तो greater than 0 है तो यहाँ तक तो हो गया तो अगर यहाँ तक हो गया तो हम लोग क्या कर सकते है कि यह जो हम लोग को मिला है इसके पावर में अगर आप लोग one by n ले लोगे तो उसका लिमिट भी one by ee होगा तो चलिए तो हमारा un क्या था तो यहाँ पर limit un to the power one by n लेंगे हम लोग तो यहाँ पर मिल जाएगा n factorial to the power one by n और यहाँ पर n to the power n one by n तो यहाँ पर हो जाएगा sorry यहाँ पर limit होगा यहाँ पर भी limit होगा n factorial to the power one by n by n और इसका limit भी हो जाएगा one by e जो कि greater than zero है ठीके तो आप लोग देख सकते हो कि यह जो theorem है इसका apply करके हम लोग बहुती simple तरीके से यह जो problem है इसको solve कर लिया है ठीके तो इसी तरीके से आप लोग को theorem का जो application है मतलब theorem को apply करना आप लोग को होगा ठीके तो यहाँ पर un हम लोग ने यह लिया था un greater than zero होगा क्योंकि यहाँ पर आप लोग चाहे जो भी नाचल number put कर लो यह greater than zero ही होगा और limit un plus one by un का होता है one by e होता है इसका limit limit un plus one by un का limit होता है one by e जो की greater than zero है ठीक है तो अब हम लोग जो theorem का जो last बोला जाँ हिस्सा था then limit nth root of un is equal to l तो यहाँ पर un to the power one by n करते है तो हम लोग को यह मिल जाएगा nth root मतलब यह होता है ठीक है un is equal to un to the power one by n ठीक है तो यहाँ पर आप लोग अगर one by n आप लोग दीख रहा है तो कुछ मैंने गलत नहीं लिखा ठीक है मतलब यही होता है इसको आप लोग लिख होगे तो यह होगा ठीक है तो यहाँ पर दोस्तो theorem में मैं कुछ छोड़ गया था ठीक है तो यह पर l ठीक है तो यह गया दूसरा theorem और यह जो दूसरा theorem है सिम मतलब लगबग सिम बस थोड़ा सा अलग है ठीक है बात लगबग से हमें सिर्फ यहाँ पर अलग है तो वह है तीसरा थियोरिम तो चलिए वह भी देख लेते हैं तो तीसरा थियोरिम क्या है दोस्तों कि help लोग लेकर लेकर लेख संक तो यहाँ पर ब्हुन सेप्ट्टियोरिम आपर लोग लगक सते हो रेकर ल एमसिवें सोड़ यहाँ पर लोग लिक सटे घो रिल सेक्ट्ट अक हैस्ट्रॡ आप लोगा बलाएं पर लोगभा लोग है गलिखसरे क Pitts thou है तो the set of natural number, okay, and limit un plus 1 by un is equal to l, ठीक है, तो यहाँ पे l किस तरीके होना चाहिए, finite और infinite कुछ भी अगर होगा, तो क्या होगा, then nth root of un is equal to हो जाएगा l, ठीक है, तो आप लोग देख सकते हों कि दूसरा जो theorem हम लोग ने देखा है, वो ही सेम है, सिर्फ यहाँ पे वहाँ पे था not equal to 0 यार यहाँ पर और यहाँ पर है finite और infinite, ठीक है, तो दोनो एक्जमपल लगब, स्री, दोनो theorem लगबग सेम ही है, सिर्फ यहाँ प यहाँ पर problem solve नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जो दूसरा theorem था और जो तीसरा theorem है, दोनों लगबग से हमें सिर्फ वहाँ पर आप लोग को क्या कर रहा होगा, जो limiting भालो होगा इसका, वो finite और infinite कुछ भी होगा, तब आप लोग लिख सकते हो, ठीक है, वहाँ पर not equal to 0 था, तो मैंने, वहाँ पर मैंने किया था, तो गेट दन 0 आया था, ठीक है, तो वहाँ पर आप लोग को जो L आएगा, मतलब यह जो limiting भालो आएगा, वो finite और infinite अगर हो जाएगा, तो यह आप लोग अपलाई कर सेकते हो, ठीक है, तो लगबग सिमिलर है, सिर्फ यहाँ पर L का value अल अगर कुछ दिक्कत वहाँ पर रहा है, तो ठीक है, तो इसी तरीके से आप लोग को यह जो तीनों theorem से यह अपने दिमाग पर store कर लेना है, क्योंकि प्रॉब्लेम में कभी भी काम आ सकता है, अगर आप यह जो theorem से यह अगर आपके दिमाग में अगर store रहेगा, तो कभी भी कोई भी प्रॉब्लेम अगर आपको दिखे, तो उसको अगर आप लोग सीधी दरीके से solve नहीं कर पहोगे, तो यह theorem apply करके solve कर सकते हो, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को यह जो theorem से यह समझ आ गया होगा, तो अगर यह जो वीडियो है, इसको यह अगर आपको अच्छा लगता, यहा आपको पसंद आता है, और आपको कुछ पता चलता है यहाँसे तो इस वीडियो को ज़र्व लाइक करना दोस्तों को शाद करना और च्छेयर करना, और चयनल को सब्सक्रेब करना, दोस्तों मिलते अगली वीडियो में, तब तक लिए,